नमस्कार दोस्तों, अगर आपको रिसेंटली कोई गांठ महसूस हुई है शरीर में या आपके डॉक्टर ने कोई ट्यूमर डायग्नोज करा है, आप परेशान हैं, उस गांठ से या ट्यूमर से छुटकारा चाहते हैं, तो होम्योपैथी में एक बहुत इंपॉर्टेंट दवा है calcarea fluor. आज इस वीडियो में डिस्कस कर लेते हैं कि calcarea fluor के क्या क्या यूजेस हैं, इसे लेंगे तो क्या किन चीज़ों में आपको बेनिफिट मिलेगा और अगर सेल्फ मेडिकेशन में लेना चाहते हैं तो इसकी सही डोसेज क्या होनी चाहिए। इन सभी चीज़ों पर डिस्कस करेंगे और हमेशा की तरह रिक्वेस्ट करेंगे, मेरी बात समझ में आए तो थम्स अप ज़रूर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि मैं चाहता हूं कि हम लोग मिलकर होम्योपैथी की पब्लिक इमेज इंप्रूव करें। तो चलिए सबसे पहले इस वीडियो में बात कर लेते हैं कि भाई आखिर ये calcarea fluor क्या है। अब देखिए, calcarea fluor केमिकली अगर आप इसका फॉर्मूला देखेंगे तो that is CaF2 यानी कैल्शियम फ्लोराइड। अब यहाँ पर दो मेजर हमारे एलिमेंट्स हैं, पहला हो गया कैल्शियम जो कि हमारी बॉडी के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट मैक्रो एलिमेंट है, हमारी बॉडी में बोन्स में, टिश्यूज़ के अंदर या हमारे दांतों के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। साथ में जो दूसरा माइक्रो एलिमेंट है that is fluorine, ये हमारे बॉडी में जो डिके होता है दांतों के अंदर या हमारी बोन्स के अंदर, टिश्यूज़ के अंदर, उस डिके को स्लो डाउन करने के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट माइक्रो एलिमेंट है। तो जब ये केमिकल कंपाउंड हमारी बॉडी में इस तरह से काम करता है तो सोचिए कि ये दवा जब आप लेंगे तो जिन सिम्टम्स के लिए लेंगे वो कितना अच्छे से काम करेगी और उसके कितने अच्छे रिजल्ट्स आएंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, इस वीडियो में मैं बेसिकली calcarea fluor के यूजेस को तीन पार्ट्स में डिवाइड करूंगा। नंबर 1 कि calcarea fluor गांठों के लिए या ट्यूमर्स के लिए कितनी इंपॉर्टेंट है उस और कौन कौन से ट्यूमर्स में बेसिकली अच्छा काम करती है, दांतों के ऊपर या बोन्स के ऊपर किन किन कंप्लेंट्स में इसका एक बहुत अच्छा रिजल्ट आता है, और साथ में हमारी आर्टरीज़ के लिए, हमारे हार्ट के लिए ये कितनी इंपॉर्टेंट दवा है। इन तीनों चीज़ों के ऊपर हम लोग डिस्कशन करेंगे और उसके बाद आपको बताएंगे इसकी डोसेज क्या होनी चाहिए। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं तीनों में से पहले भी चीज़ के बारे में, जिसका जो है गांठें यानी ट्यूमर्स। अब देखिए, अगर आप calcarea fluor देना चाहते हैं अपने पेशेंट के लिए तो आपको समझना पड़ेगा कि जो भी ट्यूमर आपको अपनी बॉडी में डायग्नोज हो रहा है ना, वो स्टोनी है, हार्ड है, बहुत ही ज़्यादा टाइट है, बहुत ही ज़्यादा हार्ड है, पेनफुल हो रहा है पेशेंट के लिए, बार बार पेन क्रिएट कर रहा है या बार बार जो हमारा पेशेंट है उसको ट्रॉमेटिक इंजरीज हो रही है हमारे बॉडी के अंदर उस गांठ की वजह से। अब वो कौन कौन सी गांठें हो सकती हैं, अगर हम ऑर्गन वाइज लेके चलें तो अगर आप अपने ब्रेन के अंदर देखते हैं तो अगर पेशेंट के ब्रेन में एन्यूरिज्म होता है यानी कोई ब्लड वाली गांठ बन जाती है बच्चों के अंदर, इन्फेंट्स में, calcarea fluor बहुत अच्छी दवा है। अगर आपकी आइज़ के अंदर जो आपके ये जो आईलिड्स होते हैं यहाँ पर कोई भी गांठ बन जाती है छोटी सी, तो उसकी एक बहुत अच्छी दवा है calcarea fluor. आप अगर नोज़ में आते हैं तो नोज़ में नेज़ल पॉलिप्स बार बार हो रहे हैं या डिविएटेड नेज़ल सेप्टम आपको हो रखा है या अंदर साइनसिस में कहीं कोई गांठ आपको महसूस हो रही है या डायग्नोज हुई है तो वहाँ की एक बहुत अच्छी दवा है। फेशियल ट्यूमर्स अगर आपको हो रहे हैं, मल्टीपल फेशियल ट्यूमर्स हैं या सिंगल फेशियल ट्यूमर है, बहुत ही इंपॉर्टेंट रेमेडी है उसकी calcarea fluor. अब आप अगर नीचे उतरते हैं तो अगर आप देखें आपके लंग्स के अंदर जो लंग फाइब्रोसिस हो रही है, कैल्सिफिकेशन जिसे हम बोलते हैं, हमारे लंग्स के अंदर कैल्सिफिकेशन या लंग फाइब्रोसिस की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रेमेडी है calcarea fluor. इससे हम जो हमारा लंग फाइब्रोसिस है वो काफ़ी हद तक धीरे धीरे करके स्लो डाउन हो सकता है। अब ये चीज़ समझने वाली है कि फाइब्रोसिस के अंदर जो चेंजेस हो जाते हैं they are permanent, आप रिवर्स नहीं कर सकते, मुश्किल होता है रिवर्स करना अगर आप कोशिश भी करते हैं तो, इसलिए उसे स्लो डाउन करना बहुत ज़रूरी है। उस फाइब्रोसिस को स्लो डाउन करने की बहुत ही इंपॉर्टेंट दवा है calcarea fluor. सिमिलरली जब हमारे हार्ट में कैल्सिफिकेशन होने लग जाता है, वॉल्स में कैल्सिफिकेशन होने लग जाता है, हमारे एंडोकार्डियम में कैल्सिफिकेशन हो रहा होता है, हार्ट मसल्स हमारी हार्ड हो रही होती है, हार्ट पंपिंग हमारी थोड़ी बहुत स्लो डाउन हो रही होती है, उसकी वजह से हमारे हार्ट में चेंजेस आ रहे होते हैं और वो जो चेंजेस होते हैं that are permanent calcified changes होते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट दवा है calcarea fluor. अब आप लिवर पर आ जाइए तो लिवर सिरहोसिस को स्लो डाउन करने में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। जो हमारे लिवर में सिस्ट हो जाती है उनको रिजॉल्व करने की बहुत ही इंपॉर्टेंट दवा है calcarea fluor. इसके बाद हमारे इंटेस्टाइन्स के अंदर अगर कोई ट्यूमर्स हो जा रहे हैं या अगर हम वैसे देखें एब्डोमेन के अंदर तो जो हाइड्रोसील हो रहा है या हमें वैरिकोसील हो रहा है तो वहाँ की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट दवा है हमारी calcarea fluor. एब्डोमेन एरियाज़ में जो हर्निया हो जाते हैं पेशेंट को, तो अगर रिकरेंटली हर्निया हो रहा है या फिर हमारी एब्डोमेन के ऊपर कोई सिस्ट बन रही है जो कि हमारे केवल स्किन सरफेस या जो हमारा फेशिया है उसके ऊपर बन रही है, मसल के ऊपर बन रही है, स्टोनी हार्ड है, तो उसकी एक बहुत इंपॉर्टेंट दवा है। अगर अंदर एक हीमेटोमा हो गया आपकी बॉडी के अंदर, आपके एब्डोमेन के अंदर, और हीमेटोमा उसके बाद हार्ड हो गया, कैल्सिफाइड हो गया, उसको रिजॉल्व करने का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है calcarea fluor. अब आपकी बॉडी में स्किन सरफेस की अगर आप बात करें तो देखिए स्किन सरफेस के ऊपर जैसे अगर आपको कोई भी ट्यूमर महसूस हो रहा है, कोई भी cyst, for example if it is a dermoid cyst, यानी बचपन से बनी हुई कोई एक सिस्ट है, या फिर कोई सिस्ट अभी रिसेंटली ग्रो हुई है, लाइपोमाज अगर आपको ज़्यादा हो रहे हैं और लाइपोमा बहुत ही हार्ड है, हालांकि लाइपोमा सॉफ्ट होता है, फैटी टिश्यू का होता है, लेकिन अगर किसी पेशेंट का लाइपोमा हार्ड हो गया है बहुत ज़्यादा और मूवमेंट हो रहा है, उस मूवमेंट बहुत ज़्यादा नहीं हो रहा है, उसके अंदर स्टोनी हार्डनेस महसूस हो रही है। अगर आप यूट्रस की बात करें तो फाइब्रॉइड्स की बहुत ही इंपॉर्टेंट दवा है calcarea fluor.
ब्रेस्ट टिश्यूज़ के, यानी अगर हम स्किन सरफेस की बात करें तो ब्रेस्ट टिश्यूज़ के अंदर जो फाइब्रोएडिनोमा हो जाता है, जिसको हम जो ब्रेस्ट के अंदर ट्यूमर्स बोलते हैं, गांठें बोलते हैं, उसकी एक बहुत अच्छी दवा है calcarea fluor. इसके अलावा ओवरऑल पूरी बॉडी के अंदर कहीं पे भी छोटी मोटी गांठें आपके बन जा रही हैं, गांठ रिजॉल्व नहीं हो रही, कोई चोट लग गई, चोट के बाद गांठ बन गई, बहुत ज़्यादा टाइट हो गई, रिजॉल्व नहीं हो रही है, calcarea fluor दवा है। इसके अलावा कोई भी ऐसा इंड्यूरेशन जहाँ पे सप्यूरेट होने वाला हो, यानी पस फॉर्मेशन होने वाला हो, कि अगर आपको पता है चोट लगी है, चोट लगने के बाद या कुछ भी ऐसी कोई दिक्कत हुई है जिसकी वजह से गांठ बन गई है, सूज गया है, बुरी तरह से सूजा हुआ है और अभी उसके अंदर पस नहीं पड़ा है, ठीक है। कई बार ऐसा होता है ना, कोई हमारे बॉडी में एब्सेस बन जाता है, कोई गांठ बन जाती है जिसमें पस अभी बना नहीं है लेकिन स्टोनी हार्ड हो रही है बहुत ज़्यादा, तो वहाँ पर जो दवा है that is calcarea fluor. तो आपको समझ में आ गया होगा कि जितनी मैंने आपको सिस्ट बताई है, हमारी बॉडी में किसी भी तरह की सिस्ट है, बहुत ज़्यादा स्टोनी हार्ड है, परेशान कर रही है पेशेंट को, और उस सिस्ट की वजह से कोई पेन अराइज हो रहा है, उस सिस्ट के एरिया में नहीं लेकिन सिस्ट की वजह से बार बार प्रेशर की वजह से कोई अगर ट्रॉमा क्रिएट हो रहा है, the medicine is calcarea fluor. ये बात हो गई सिस्ट और ट्यूमर्स के बारे में। अब बात करते हैं दांतों के बारे में और बोन्स के बारे में। देखिए, अगर आपके बच्चों के दांतों में बार बार कैविटी हो रही है, या आपको बार बार कैविटी हो रही है, या आपके जो दांतों में डिके बहुत जल्दी हो रहा है, जो दांतों का ग्लॉस है, जो आपका डेंटल ग्लॉस है वो धीरे धीरे कम होता जा रहा है, या दांत जो आपके दांतों का बेसिकली जो टेक्सचर है अब वो धीरे धीरे करके बदलता जा रहा है, या आपके जो आप टूथपेस्ट यूज़ कर रहे हैं उसकी वजह से कहीं ना कहीं आपके डेंटल डिके बहुत जल्दी हो रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट दवा है calcarea fluor. इसके अलावा बोन्स के अंदर ऑस्टियोपोरोसिस बहुत तेज़ी से हो रहा है, या फिर आपको ऑस्टियोआर्थराइटिस की दिक्कत हो रही है, या बोनी डिफॉर्मिटीज़ हो रही हैं, बच्चों के अंदर जो बोन्स हैं उसके अंदर मालफॉर्मेशन हो रहा है कहीं ना कहीं, या उसके अंदर कोई ऐसे चेंजेस आ रहे हैं जो परमानेंट हो सकते हैं, उसको रिजॉल्व करने का, उसको स्लो डाउन करने का, रोकने का जो काम करती है that is calcarea fluor. अब इसके बाद अगर आप आर्टरीज, वेन्स और हार्ट की बात करें तो मैं पहले भी बता चुका, हार्ट के अंदर कोई भी कैल्सिफिकेशन हो रहा है, वॉल्व्स के अंदर कैल्सिफिकेशन हो रहा है, हार्ट मसल्स में कैल्सिफिकेशन हो रहा है, जो मसल्स हैं वो हार्ड होती जा रही हैं, उनकी सॉफ्टनेस कम होती जा रही है, the medicine is calcarea fluor. इसके अलावा आर्टीरियोस्क्लेरोसिस की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट दवा है, यानी अगर आपके ब्लॉक्ड आर्टरीज की परेशानी है, बार बार आपकी आर्टरीज ब्लॉक हो रही है, उस ब्लॉकेज को रिमूव करने का काम कर सकती है calcarea fluor. तो इसी तरह वेरिकोज वेन्स, जो हमारे फीमेल्स हैं उनके अंदर जब वेरिकोज वेन्स हो जा रही है, साथ में जो मेल्स हैं उनमें वेरिकोसील भी हो जा रहा है, तो उसकी भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट दवा है calcarea fluor. तो I hope कि मैंने जितने calcarea fluor के बेनिफिट्स थे आपको बता दिए, इसके अलावा भी हैं, लेकिन आपके काम आने वाले बेनिफिट्स जो हैं वो यही हैं। तो अब सवाल उठता है कि इन सभी कंप्लेंट्स में calcarea fluor कैसे यूज़ करनी चाहिए। देखिए, calcarea fluor मार्केट के अंदर 6x में भी आती है, 12x में भी आती है, 30, 200, 1M में तो आती ही आती है।
अब अगर आप बात करें कि हम सेल्फ मेडिकेशन में सेफर डोसेज में कौन सी पोटेंसी यूज़ करें, देखिए 6x एक ऐसी पोटेंसी है जो कि आप आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आपके जो डेंटल कंप्लेंट्स हैं, बोनी कंप्लेंट्स हैं, उनको रिजॉल्व करने का एक बहुत ही अच्छा सोल्यूशन प्रोवाइड करती है। इसके साथ में अगर आपको जो ट्यूमर्स हैं, जो सिस्ट है, अगर वो स्किन सरफेस के ऊपर है तो वहाँ पर भी calcarea fluor 6x बहुत अच्छा काम करती है। आप calcarea fluor 6x को इन कंप्लेंट्स के लिए जो है दिन में 4 टैबलेट से 6 टैबलेट तक दिन में 3 बार के हिसाब से रेगुलर यूज़ कर सकते हैं, आपको रिजल्ट्स मिलने लग जाएंगे। एटलीस्ट एक महीने तक यूज़ करिए और अपने जो भी डॉक्टर कंसर्न है उनसे बात करिए, उन्हें बताइए कि मैंने एक महीने लगभग यूज़ करी है और अभी मुझे रिजल्ट्स उतने महसूस नहीं हुए, तो डॉक्टर ही एनालाइज करेंगे कि अब हमें इस पोटेंसी को कंटिन्यू करना है 6x में या बदलनी है, इसीलिए उसे 6x तक लिमिट करिए। अब बात करते हैं calcarea fluor 30 और calcarea fluor 200 की। अब देखिए calcarea fluor 30 हम तब यूज़ करते हैं जब हमें हार्ट अफेक्शंस के ऊपर ध्यान देना है, तो हमें एक लोअर पोटेंसी चाहिए लेकिन जिसे हम फ्रीक्वेंटली रिपीट कर पाएँ ताकि वो उस हार्ट के अंदर, उन वॉल्व्स के अंदर, उन आर्टरीज़ के अंदर होने वाले कैल्सिफिकेशन को रोक पाएँ। तो वहाँ पर calcarea fluor 30 का इंपॉर्टेंट रोल है। आप 30 पोटेंसी में दिन में 3 बार के हिसाब से यूज़ कर सकते हैं, आपको ज़रूर रिजल्ट्स मिलेंगे, लेकिन कुछ समय तक आपको इस्तेमाल करनी पड़ेगी। साथ में कंसर्निंग डॉक्टर के साथ में भी आपको टच में रहना पड़ेगा ताकि कोई भी कॉम्प्लिकेशन हो आप उनसे डिस्कस ज़रूर कर पाएँ। अब बात करते हैं जो मेजर ट्यूमर्स हैं, जैसे फाइब्रोएडेनोमा हो गया या यूट्रस में हमारे फाइब्रॉइड्स हो गए, या हमारे बॉडी के अंदर कोई बड़ा ट्यूमर है, जैसे किडनीज़ के अंदर कोई ट्यूमर है या लिवर के अंदर ट्यूमर है या हमारे लंग फाइब्रोसिस हो रही है। मैं यहाँ पर आपसे कहूँगा बिना डॉक्टरी परामर्श के calcarea fluor ना लें। अगर आप खुद ट्राई करके देखना चाहते हैं तो 30 ले सकते हैं, 30 को दिन में 3 बार के हिसाब से यूज़ करके देख लीजिए, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि उससे आपको रिजल्ट्स मिलें, because reason ये है यहाँ पर calcarea fluor एक हायर पोटेंसी में यूज़ होती है, 200 पोटेंसी या उससे higher as per the opinion of the physician. तो जैसे कि आपके सिम्टम्स होते हैं उसके हिसाब से जैसे डॉक्टर को महसूस होता है वो उसे यूज़ करना पसंद करेंगे। और calcarea fluor मैंने अपने एक्सपीरियंस में जब भी यूज़ करी है तो 200 एंड अबव में यूज़ करी है फॉर ऑल these जितने भी ट्यूमर्स मैंने आपको बताए हैं अभी, जैसे फाइब्रोएडिनोमा या यूट्रस के फाइब्रॉइड्स या फिर जो हमारी बॉडी में कोई बड़े ट्यूमर्स हैं। अब ध्यान ये रखा जाता है कि जब भी हम 200 पोटेंसी या अबव यूज़ करें तो उसकी रिपीटिशन बहुत ज़्यादा ना करें, उसका रिपीटिशन डॉक्टर के कंट्रोल में होना चाहिए और जो डोसेज है वो भी डॉक्टर के कंट्रोल में होनी चाहिए ताकि आपके बॉडी के अंदर जितनी ज़रूरत है उतनी ही मात्रा में दवा पहुंचे, तभी जो क्योरिंग इफेक्ट है वो निकल के आएगा। अब यहाँ पर ऐसा नहीं है कि आप उस दवा को 200 है तब भी दिन में 3 बार ले रहे हैं और 1 है में तो भी दिन में 3 बार ले रहे हैं, ऐसा बिल्कुल मत करिए, इससे आपको तकलीफ हो सकती है और जो रिजल्ट है ना वो रिजल्ट आपको महसूस नहीं होगा। तो I hope कि मैंने इस वीडियो में आपको जितनी भी जानकारी दी थी अबाउट calcarea fluor और साथ में जो डोसेज बताई थी आपको मेरी बात समझ में आई होगी।
कोशिश करी कि मैं to the point of particularly आप लोगों की मदद कर पाऊँ और आप calcarea fluor से बेस्ट पॉसिबल बेनिफिट्स ले पाएँ। तो अगर आपको मेरी बात समझ में आई है, आप मेरी वीडियो से संतुष्ट हैं, बातों से संतुष्ट हैं, तो थम्स अप देना बिल्कुल मत भूलिए। कोई भी मन में सवाल हो बेझिझक कमेंट सेक्शन में डालिए, मैं कोशिश करूंगा कि आपके सवालों के जवाब ज़रूर दे पाऊँ। और आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। चलिए मिलते हैं और होम्योपैथी की पब्लिक इमेज इंप्रूव करते हैं। मेरी तरफ से नमस्कार, thank you.